Video disclaimer, this video is only for entertainment purpose, so please don't take seriously. Hello guys, मेरा नाम है मानव और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल RC Mashup में। गाइज आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं एक कमाल के मैशअप रिएक्शन को। अगर आपको ये मैशअप रिएक्शन की वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you. तो गाइज आगे की बात हम वीडियो खत्म होने के बाद करते हैं, तो चलिए इस कमाल के मैशअप रिएक्शन की वीडियो की शुरुआत करते हैं। Hope you will enjoy.
एक बहुत ही यूनिक डेवलपमेंट हुई है। एक्चुअली दो मेजर डेवलपमेंट्स हुई है। पहला तो ये कि टर्की ने अब आम इंडियन से हेल्प मांगना स्टार्ट कर दिया है। यहाँ पर आप देख पाओगे ये अनाउंसमेंट है टर्किश एम्बेसी की इन न्यू दिल्ली। ये लोग कह रहे हैं कि भारत में जो भी कोई इंडिविजुअल है, कोई एन जी ओ है, ये अगर हेल्प करना चाहती है टर्की की ऐसे टाइम में तो ये लोग कर सकते हैं। डोनेशंस आज के समय टर्की एक्सेप्ट कर रहा है।
वाह,
और टर्की क्या क्या चाहता है, इन्होंने पूरी लिस्ट दी है यहाँ पर कि जी विंटर क्लोथ अगर आपके पास हो, यहाँ पर जूते, sweater, trouser, gloves, underwear, socks वगैरह, ये सब अगर कोई डोनेट करना चाहे डोनेट कर सकता है।
वहाँ पर कमी है ना उस चीज़ की।
उसके अलावा tents, beds, blankets, baby formula, diaper, hygiene products, साबुन, शैम्पू वगैरह, ये सारी चीज़ें आज के समय टर्की मांग रहा है आम इंडियन से। मगर इन्होंने एक बात यहाँ पर ऐड कर दी बोल्ड करके, it is of importance that the donated item should be new. सारी चीज़ें नई होनी चाहिए, पुरानी नहीं लेंगे हम, और साफ सुथरी होनी चाहिए।
मैं भी कहूँ टर्की।
अब मुझे पता नहीं ये ऐड करने की क्या जरूरत थी, हम कोई पुराने स्वेटर जूते तो नहीं भेजने वाले थे यहाँ पर।
हाँ।
बट अगर आप सोच रहे हैं कि ऐसी बेसिक आइटम्स की भी नीड है टर्की को, इनकी सरकार ये सब भी डोनेशन में मांग रही है, तो मैं आपको बता दूं अभी ना बताया जा रहा है कि पंद्रह हज़ार से ऊपर मौतें हो चुकी है सीरिया टर्की में।
<laughs> हम्म।
जो ज़्यादा डैमेज हुआ है टर्की में हुआ है। और अभी से ही पंद्रह हज़ार नंबर रीच करने का मतलब है कि जो टोटल नंबर है ना, कोई बड़ी बात नहीं है, बीस तीस हज़ार को भी क्रॉस कर जाए। और टर्की की सरकार ने खुद भी एक्सेप्ट किया है कि इनकी शॉर्टकमिंग्स रह गई है, इनके पास आज के समय सरकार के पास साधन कम है, पैसा कम है। उसके अलावा स्टार्टिंग में सरकार का जो रिस्पॉन्स था लोगों की जान बचाने में, ये भी काफ़ी स्लो था, इसकी वजह से भी काफ़ी डैमेज हुआ है। और पैनिक देखिए पूरे देश में ऐसा मचा हुआ है कि टर्की को अपना स्टॉक मार्केट शट डाउन करना पड़ा क्योंकि लगातार सेल ऑफ हो रहा है। टर्की स्टॉक एक्सचेंज में लोग अपने सारे शेयर बिल्कुल डंप करके भाग रहे हैं क्योंकि पिछले सौ सालों में इतना ज़रा स्ट्रॉन्ग अर्थक्वेक टर्की में आया नहीं है। ये कंट्री आने वाले कई सालों तक इकोनॉमिकली स्ट्रगल करने वाला है। तो इवन दो भारत सरकार अपनी तरफ से हेल्प कर रही है, भारत सरकार ने बहुत सारी सप्लाईज, उसके अलावा इंडियन आर्मी तो एक तीस बेड का पूरा हॉस्पिटल एयरलिफ्ट करके ले गई है टर्की में, और इन the future भी हो सकता है कि छोटे छोटे जो हॉस्पिटल्स हैं ये हम और बिल्ड करें ऑल ओवर टर्की।
वाह।
इस सब के अलावा ना अब टर्की आम हिंदुस्तानी नागरिक से भी हेल्प मांग रहा है। अब ये तो देखिए हाल है इंडिया टर्की का।
Now Pakistan Turkey की जो इक्वेशन है इस वक्त ये कम्प्लीटली डिफरेंट है। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर, इनके विदेश मंत्री और कुछ और ऑफिशियल्स का प्लान ये था कि ये लोग टर्की को विजिट करेंगे और टर्की की सरकार को दिलासा देंगे, टर्की के लोगों को ये कहेंगे कि आप चिंता मत करिए, पाकिस्तान आपके साथ खड़ा है इस मुश्किल घड़ी में। और अचानक से क्या होता है कि टर्की पाकिस्तान को कह देता है कि आप लोग अपनी विजिट कैंसिल कर दीजिए। और मैं जब इस सब के बारे में पढ़ रहा था, मैंने जेन्युइनली सोचा, मैंने बहुत ज़्यादा दिमाग लगाया, मैंने कहा कौन, I mean Pakistani government में कौन ऑफिशियल्स होंगे जिन्होंने ये प्लान बनाया कि एक देश जहां पर पंद्रह हज़ार से ऊपर मौतें, आप सोच कर देखो पंद्रह हज़ार लोग इतने कम टाइम में अपने घरों के नीचे दब के मर गए, हर जगह बिल्कुल मायूसी का माहौल है, जो डेथ के नंबर्स हैं बढ़ते जा रहे हैं, इकोनॉमी बिल्कुल बर्बाद हो चुकी है।
मैं भी कल यही सोच रहा था।
ऐसे टाइम में वो किसी और कंट्री के लीडर को होस्ट क्यों करना चाहेंगे? I mean मैं आपको एक बहुत ही बेसिक एग्जांपल देता हूँ। यहाँ पे आप लोग अगर मैप पे देखोगे, ये आपको दिख जाएगा टर्की, ठीक है। टर्की के बिल्कुल साथ में एक देश है अर्मेनिया, और अर्मेनिया के साथ में एक देश है एजरबाइजान। यहाँ पे आप देख पाओगे ये एजरबाइजान, दोनों एजरबाइजान और टर्की बहुत ही ज़्यादा फ्रेंडली कंट्रीज़ हैं, दोनों के रिलेशंस बहुत स्ट्रॉन्ग है। काफ़ी बार अर्मेनिया के अगेंस्ट दोनों की आप कह लीजिए एक स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप भी रहती है। और एक और बात नोट करने वाली ये भी है कि ये जो पीस ऑफ लैंड देख रहे हो यहाँ पे आप, ये भी एजरबाइजान का ही पार्ट है। तो टेक्निकली स्पीकिंग एजरबाइजान की एक लैंड बॉर्डर भी है टर्की के साथ। तो एक ऐसा देश जो बिल्कुल टर्की के साथ एक स्ट्रेटेजिक लेवल पर खड़ा होता है, दोनों कंट्रीज़ के रिलेशंस बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, इस कंट्री के भी जो प्रेसिडेंट है ना, ये भी टर्की में नहीं गए। एजरबाइजान के जो प्रेसिडेंट है इल्हाम, इन्होंने भी क्या किया रिसेंटली कि जो टर्की का राजदूत है अपनी कैपिटल में, जिस तरीके से इंडिया की राजधानी है न्यू दिल्ली, हमारे यहाँ बहुत सारी एम्बेसीज हैं, यू एस ए की एम्बेसी, चाइना की एम्बेसी, तो वैसे ही एजरबाइजान की कैपिटल है बाकू, वहाँ पर जो टर्किश एम्बेसी है जहाँ पे टर्की के एम्बेसडर बैठते हैं, उनसे जाकर पर्सनली एजरबाइजान के प्रेसिडेंट मिले, कहा कि हमारी सहानुभूति, कुछ हेल्प चाहिए हो बोलिएगा, हम अपनी तरफ से हेल्प भेज रहे हैं आपको। जो भी एक वर्ल्ड लीडर ऐसे टाइम में बोलता है, इन्होंने इस तरीके से बोला। ये खुद भी टर्की नहीं गए क्योंकि it is common sense, ऐसे टाइम में एक कंट्री को आप विजिट नहीं करना चाहोगे।
जाहिर सी बात है,
तो इसलिए लास्ट मोमेंट पर इवन दो पाकिस्तान की सरकार ने पूरा जोर लगाया, उन्होंने कहा कि हम विजिट करना चाहते हैं टर्की को, साथ में प्रेयर करेंगे। जी हाँ, ये कुछ प्रेयर करना चाहते थे एक जगह के दोनों लीडर्स मिलके प्रेयर करेंगे कि आ, सब कुछ
बस प्रेयर तो आप यहाँ पे बैठे कर सकते हो। हम्म
दोनों लीडर
ठीक हो जाए, ऊपर वाला इनकी हेल्प करे। ये सारे प्लान्स टर्की ने रिजेक्ट कर दिए क्योंकि it would just seem odd. ऐसे टाइम में ना किसी लीडर को एक्सेप्ट करना it would seem odd. और ऑब्वियसली ये पाकिस्तान के लिए एक मेजर एम्बेरसमेंट है, बट इन लोगों ने आप कह लीजिए एक आ, मैं कहूँगा पॉजिटिव स्टेप ये चला है कि पाकिस्तान ने धीरे धीरे हेल्प भेजनी स्टार्ट कर दी है टर्की को।
बहुत बड़ी।
अब ये हेल्प कौन सी है? देखिए, जो चीज़ें कपड़े, साबुन वगैरह जो टर्की आज के समय इंडिया की जनता से मांग रहा है, सेम चीज़ें पाकिस्तान भेज रहा है। प्राइमरली आप कह सकते हैं विंटराइज टेंट्स, उसके अलावा ब्लैंकेट्स, ये सब चीज़ें पाकिस्तान ने भेजनी स्टार्ट कर दी है टर्की को।
चलो ये सुन काफ़ी खुशी हुई।
ऑल्दो काफ़ी छोटी क्वांटिटी में है। इनका एक C one thirty aircraft recently गया है टर्की में, और फ्यूचर में भी ये लोग अभी प्लान कर रहे हैं कि टर्की को और हेल्प करेंगे।
चलो इंसानियत के लिए कुछ अच्छा कर दिया।
पाकिस्तान के पी एम ने एक प्रॉपर फंड बना दिया है अपने देश में और अपने नागरिकों को ये कहा है कि आप डोनेट करिए यहाँ पर, ये जो फंड है पाकिस्तान प्रोवाइड करेगा टर्की को। I mean this is something. Pakistan जिस आज के समय इकोनॉमिक कंडीशन में इस वक्त है, या तो इन लोगों को अभी तक पता नहीं है कि इनकी गवर्नमेंट को, इनके लोगों को कि किस लेवल पे अभी पाकिस्तान खड़ा है।
एग्जैक्टली।
टर्की के पास आज भी विदेशी मुद्रा भंडार है, रफली आप कह सकते हैं ninety to hundred billion dollars Turkey के पास विदेशी मुद्रा भंडार में पड़ा है।
पाकिस्तान से ज़्यादा ही है।
They can take care of themselves. मगर ऐसे टाइम में जब पाकिस्तान के पास रफली तीन चार बिलियन डॉलर्स के आसपास एक्चुअल फॉरेक्स रिजर्व हो, अगर आप लोन्स को हटा दो तब भी ये लोग फंड भेज रहे हैं टर्की को। That is special, that's like true bro stuff. और दूसरी तरफ आप अगर इंडिया का केस देखो, अब अगेन ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि टर्की के अर्थक्वेक में इंडिया पाकिस्तान दोनों अपनी तरफ से हेल्प कर रहे हैं।
जीवे जीवे पाकिस्तान।
ऑफकोर्स मैग्नीट्यूड का फर्क है। इंडिया ने एक प्रॉपर ऑपरेशन लॉन्च कर दिया है, ऑपरेशन दोस्त के नाम से, जिसके अंडर हम सेल्फ कंटेंट सर्च और रेस्क्यू यूनिट्स भेज रहे हैं यहाँ पर टर्की में, इक्विपमेंट भेज रहे हैं जिसमें हैंड पावर टूल्स हैं, लाइटिंग इक्विपमेंट है, एयर लिफ्टिंग बैग्स हैं, चेन सॉ है, विक्टिम लोकेशन इक्विपमेंट है, क्योंकि बहुत सारे अभी जो विक्टिम्स हैं टर्की में ये मलबे के अंदर दबे हुए हैं। उसके अलावा देखो डॉग स्क्वाड्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, कहीं भी अर्थक्वेक आता है तो सबसे ज़्यादा नीड होती है डॉग स्क्वाड्स की, क्योंकि जो ये ट्रेन डॉग्स है ना, ये ढूंढ निकालते हैं कि
हेल्प आउट करते हैं ना।
हम्म।
विक्टिम्स कहाँ पे हैं, कहाँ पे मलबे के नीचे लोग दबे हुए हैं अभी भी। उसके अलावा जो मेडिकल इक्विपमेंट इंडिया भेज रहा है उसमें आपको मिलेगा x-ray machines, ventilators, operation theatres, vehicles, ambulances. जी हाँ, प्रॉपर एम्बुलेंसेज हम लोग भेज रहे हैं टर्की में। और इस सब के अलावा ई सी जी मशीन्स, प्रोटेक्टिव गियर, बहुत सारा इक्विपमेंट इंडिया लगातार भेज रहा है। और इंडिया के विदेश मंत्री ने कहा है कि मैं इस पर अपडेट्स पोस्ट करता रहूंगा। इंडिया मेरे ख्याल से मिलियंस ऑफ डॉलर्स की एड भेजेगा टर्की को, और ना सिर्फ टर्की, एक्चुअली यहाँ पर मुझको सीरिया का भी नाम लेना पड़ेगा। हालांकि मैं ये कहूंगा सीरिया को डायरेक्ट मॉनेटरी जो असिस्टेंस है ये प्रोवाइड करना मुश्किल है, क्योंकि यू एस ए ने सैंक्शन लगा रखे हैं सीरिया पर।
हाँ, सीरिया का वैसे कोई नाम ले नहीं रहा।
मगर जो और तरीके की एड है जैसे कि डायरेक्टली रिलीफ मटेरियल भेजना, वो इंडिया लगातार भेजता रहेगा टर्की और सीरिया दोनों को। और अभी देखिए ये एक न्यूज एंड ट्रांजिशन है, इस पर मैं
ओके वीडियो। लेकिन यार देखिए कल जब सर ने कहा था ना कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर टर्की जाना चाहते हैं, और मुझे
वहाँ पे जाके प्रे करेंगे तो हमें भी काफ़ी अजीब सा लगा था यार, मतलब जाना का क्यों है प्रे करने के लिए।
प्रेयर मतलब अगर तो आप वहाँ पर जा रहे हैं प्रेस के अलावा अगर आप वहाँ कोई पैसे वगैरह देना चाह रहे हैं, आप चाहते हैं कि आपकी ज़रा सेल्फी हो जाए, पिक्चर्स हो जाए, ज़रा लोगों को पता चले कि जब प्राइम मिनिस्टर खुद पैसे देने गया वो चलो वो चीज़ दूसरी होती है कि जब किसी को बड़ी बहुत बड़ी पैसा देने गए हैं।
हम्म।
लेकिन अगर आप खाली दुआ करने गए तो आप वो आप ट्वीट भी कर सकते हो, वो ट्विटर पर भी आप छोड़ सकते हो, लेकिन ऐसे में जिस मुल्क में पंद्रह हज़ार मौतें बहुत ज़्यादा होती हैं और वहाँ के हर बंदा इतना प्रेसिडेंट भी बिजी है और आपको अपनी वहाँ मीटिंग की पड़ी हुई है, सिर्फ ये है कि पता चल जाए कि पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर वहाँ पर गया है।
सही बात है, इससे ज़्यादा हुई है और बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। सही बात है।
चेरी ब्लॉसम की रिस्पेक्ट पाकिस्तान में नहीं हो, वो रिस्पेक्ट ढूंढ रहे हैं, टर्की जा रहा है। उसको था कि ये अवाम करती हैं, क्या था वहाँ के अवाम में कर ली, लेकिन उन्होंने भी रिजेक्ट किया।
और इतनी ज़्यादा इंसल्ट हुई है, एम्बेरसमेंट भी काफ़ी फील हुई है कि यार मतलब ये किया क्यों है वैसे?
और एग्जैक्ट बिल्कुल वो यार वो अलग बात है।
गाइज आपको यह मैशअप रिएक्शन का वीडियो कैसा लगा अपने थॉट को नीचे वीडियो के कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।